हेलो फ्रेंड्स मैं प्रियंग का शर्मा स्विट सेंटिड किचिन में आपका स्वागत करती हूँ तो आज मैं बना रही हूँ मटर मश्रूम की सबजी जिसे बनाना बहुत ही आसान है तो मेरे बतायव इस तरीके से बनाएँगे तो सबजी एक्तम टेस्टी बनकर त्यार होगी तो सबसे पहले मैंने लिए 10 किलो फ्रेश मटर लगबग 10 किलो मश्रूम जिसको अच्छे से दोलिया था मैंने तो अब मश्रूम को काट लेंगे इस तरह से तो सारी मश्रूम को इसी तरह से काट लेंगे अमें ग्रेवी तियार करूंगी तो उसके लिए मैंने टमाटर, प्याज, लैसुन और हरी मिर्च को लिया है तो अब एक पैन में मैं ओईल दोंगी और इसमें डालूगए प्याज और एक से दो मिनट के लिए से भूल लेंगे इसमें डालूगी लैसुन की कल लिया हरी मिर्च अर इसमें डालूँगी टमाटर और नमक इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इसको घंडा कर लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे पेस्ट हमारा बन गया है तो अब मैं कड़ाई में थोड़ा ओईल हूँगी और इसमें डालोंगे दो तेज पत्ता जीरा जिंजर गालिक पेस्ट टमाटर पेस्ट उसको बून लेंगे जब तक हमारा ओईल रिलीज नहीं हो जाता इसमें जाएंगे मसाले हलदी धनिया पाऊडर अल मिर्च पाऊडर नमक नमक हमने पहले भी ढाला था इसलिए हिसाप से ढलें it Talk मटर क्योंकि मटर हमने फ्रेश ली है तो हम इसे पहले ही डालेंगे अगर फ्रोजन मटर होती तो मश्रूम के साथ भी डाल देते हैं इसमें डालूंगी पानी और इसको ढखकर के दो से तीन मिनट के लिए एक उबालाने देंगे ताकि हमारी मटर सॉफ्ट हो जाएं इसमें जाएंगी मश्रूम और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढखकर के इसमें भी एक उबाला आने देंगे अब सब्ची में उबाला आगया हमारी और इसमें मैं डालूंगी कसूरी मेथी और गरम मसाला सब्ची हमारी बनकर तियार है हमसे सर्फ करेंगे और इसमें गानिश करूंगे क्रीम के साथ देखे सबजे हमारी देखने में भी कितनी अच्छी लग रही है तो खाने में तो इससे ज़्यादा टेस्टी लगेगी आप इसे रोटी पराठे पूरी किसी के साथ भी खा सकते हैं